रिब के आरोप में गुर्मीत राम रहीम को 20 साल जेल की सजा सुनाई गई है ऐसे में बताते हैं कि आखिर जेल में कैसा रहेगा राम रहीम का रुटीन सुबह साधे चार बजे उठना पड़ेगा फिर 5 बजे हाजरी के लिए लाइन में खड़ा होना पड़ेगा साधे 5 बजे चाय मिलेगी इसके बाद ग्राउंड में एक्सेसाइस करवाई जाएगी 6 बज कर 30 मिनट पर प्रार्थना कराई जाएगी बुरे कामों से दूर रखने की शपत दिलाई जाएगी फिर 7 बजे नाश्ते के लिए लाइन में खड़ा होना पड़ेगा साधे 8 बजे कोट द्वारा निर्धारित काम कराया जाएगा इसके 2 घंटे बाद 10 बजे काम करते समय फिर से लाइन में खड़े हो हाजरी देनी होगी आदे घंटे के बाद फिर से काम में लग जाना होगा खरीब 2 घंटे बाद खाने के लिए खैदियों के साथ बैरक में लाया जाएगा फिर साड़े 12 बजे नाने के लिए लाइन में लगना होगा फिर देड़ बजे लाइन में लगकर पैदियों के साथ बैठ कर खाना लेकर खाना होगा दो पहर दो बजे तक खाना खत्म कर अपने बरतन धोकर जमा करना होगा फिर तीन बजे तक आराम साहरे तीन बजे चाय के लिए लाइन में लगना होगा फिर चार बजे जेल में सफाई करने का काम कराया जाएगा पांच से छे बजे तक गैदियों के साथ बैठक हॉल में भजन करना होगा फिर साथ बजे बैरक में वापस लाया जाएगा एक घंटे बाद रात में खाने के लिए फिर से लाइन में लगना होगा नौ बजे सोने के लिए बैरक में बंद कर दिया जाएगा वहाँ जमीन पर कंबल बिचा कर जमीन पर सोना होगा दैनिक भासका.डाट कॉम की रिपोर्ट